Hello friends, welcome back to my channel the crazy family. इस lockdown में healthy खाना तो बनता है। चलो आज हम बनाएंगे कुछ healthy Vegetable Khichdi. चलो स्टार्ट करते हैं। मैंने ले लिया है एक टमाटर, एक गाजर, हाफ प्याज, लहसुन और मिर्ची, और मैंने ले लिया है green peas, corn, और मैंने राइस और मूंग दाल को पहले ही सोक करके रख लिया था। सो, अब आज हम इन सब चीज़ों का एकदम ही healthy khichdi बनाएंगे। अब मैं कुकर गरम कर लूँगी, उसमें घी डाल दिया है मैंने। अब उसके अंदर मैं जीरा डाल दूँगी। जीरा को मैं फ्राई होने दूँगी। एक बार जीरा फ्राई हो जाए तो मैं उसके अंदर garlic और मिर्ची डालूँगी। मैं अच्छे से चला लूँगी। एक बार ये दोनों अच्छे से फ्राई हो जाए तो इसके अंदर मैं गाजर और टमाटर डालूँगी। आप देख सकते हैं। एक बार ये दोनों फ्राई हो जाए, अच्छे से पक जाए तो मैं इसके अंदर प्याज डालूँगी, जो जो कि मैंने डाल दिया है, आप देख सकते हैं। मैं अच्छे से vegetables को सॉटे कर लूँगी। फिर उसके बाद मैं इसके अंदर green peas और corn डालूँगी। मैं इन दोनों को भी अच्छे से सॉटे कर लूँगी। हम vegetables को ज़्यादा पकाएंगे नहीं, सिर्फ सॉटे करेंगे। आप देख सकते हैं मैं चला रही हूँ क्योंकि ये नीचे से पकड़े ना। आपको दो मिनट तक इसे vegetables को पका लेना है, लेकिन ध्यान रखें जले ना। अब मैं डालूँगी मसाले। मैंने ले लिया है हल्दी, मैं हल्दी डाल रही हूँ। फिर मैं डालूँगी थोड़ा सा रेड chilli पाउडर, फिर थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ा सा गरम मसाला फ्लेवर के लिए। मैं सबको मिक्स कर लूँगी। एक बार मसाले अच्छे से सब्जियों में मिक्स हो जाए फिर मैं राइस डालूँगी ताकि मसाले की खुशबू राइस में भी अच्छे से मिक्स हो जाए। अब मैं राइस डालूँगी।
आप देख सकते हैं मैंने राइस डाल के अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब मैं इसे तीन से चार मिनट तक ऐसे ही लो फ्लेम पे पका लूँगी। अब मैं इसके अंदर पानी डाल रही हूँ। आप अपने हिसाब से पानी डाल सकते हैं। आज मुझे ज़्यादा गीली khichdi नहीं खानी थी तो इसलिए मैंने थोड़ा ही पानी डाला है। पानी डालने के बाद मैं इसके अंदर स्वाद अनुसार नमक डाल लूँगी। नमक डालने के बाद मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। आप अपने हिसाब से नमक डाल सकते हैं। मैं ज़्यादा कुकर को, मैं कुकर का लीड लगाने के बाद ज़्यादा सीटी नहीं दूँगी, सिर्फ दो सीटी दूँगी, क्योंकि मैंने ऑलरेडी ही राइस को पहले ही सोक करके रखा था। कुकर का लीड लगा लिया मैंने, अब दो सीटी दूँगी इसे। दो सीटी के बाद आप देख सकते हैं मेरी khichdi कितनी डिलीशियस दिख रही है। आप देख सकते हैं इसमें सब्जियां भी दिख के आ रही हैं। बहुत ही टेस्टी बनी है हमारी khichdi. मैं आपको दिखा देती हूँ चला के। अब देख सकते हैं, अब मैं इसे सर्व करूँगी। आज मैं इस healthy khichdi को healthy चटनी के साथ खाऊंगी, जो कि मैंने बनाया है अवाकाडो की, जिसके अंदर मैंने हल्का सा नमक, हल्का सा रेड मिर्च, मिर्ची पाउडर डाला था और इन दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत ही टेस्टी है। आप भी आइए, healthy खाइए और healthy रहिए। और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट कीजिए। Thank you.
बढ़िया।